ये वीडियो देखने के बाद आपको एहसास हो जाएगा कि malpua बनाना इतना आसान होता है। तो चलिए बिल्कुल इजी स्टेप्स में हम malpua बनाते हैं। तो ये ले लिया है मैंने एक कप मैदा। जितना मैदा लेंगे उसका आधा अमाउंट का हम रवा लेंगे या सूजी लेंगे, बारीक वाली। बहुत मोटी है तो उसको थोड़ा सा मिक्सी में चला लेंगे और दूध से हम इसको एक पेस्ट बनाएंगे। धीरे धीरे मिक्स करते हुए एक इसका अच्छा सा स्मूथ सा बैटर रेडी करना है। बैटर बहुत रनी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए। फिर अब इसमें मिलाया मैंने पोस्ता दाना यानी खसखस या पॉपी सीड जिसको बोलते हैं। थोड़ी सी सौंफ को मैंने कूट के लिया है तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छे से आएगा। ये बारीक कटे हुए मैंने थोड़े से बादाम ले लिए हैं और ये डेसिकेटेड कोकोनट, इसका भी एक डेढ़ चम्मच के करीब ले लिया है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करके और हम रख देंगे। तो ये थोड़ा सा जो इसका रवा है वो फूलेगा, तो बाद में हो सकता है थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा, तो हम बाद में देख लेंगे कंसिस्टेंसी। अब हम इसकी चाशनी रेडी करेंगे। चाशनी के लिए मैंने आधा कप शक्कर लिया है और उसका डबल अमाउंट में पानी लेंगे। तो इसको हमें इसमें हम थोड़ा सा ये केसर के कुछ दाने और इलायची पाउडर डाल देंगे। इसको हमें एक तार या दो तार जैसा नहीं बनाना है, जस्ट चाशनी घुल के थोड़ा सा दो पाँच मिनट उबाल आने देंगे। अब हम एक पैन में घी डाल के और इसके पैनकेक्स जैसे ऐसे छोटे-छोटे से बनाएंगे। अब एक अलग कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल के और उसको गर्म करेंगे और ये पैनकेक को उठा के और हम उसमें फ्राई करेंगे। तो इसमें पैन में पहले से डालने से क्या होता है कि एक शेप आ जाता है, नहीं तो डायरेक्ट हम तेल में डालते हैं या घी में डालते हैं तो वो टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। तो इस तरह से अच्छे से फूलता भी है। तो आप देखेंगे कि ये पूरी तरह से अच्छे से फूल जाएगा, सॉफ्ट सा हो जाता है बढ़िया। जब हम चाशनी में डालते हैं तो बहुत अच्छा सॉफ्ट सॉफ्ट सा आता है। तो ये देखा कितने अच्छे से फूल गया ना। बस हम इसको गोल्डन सा फ्राई करके और हम अपनी चाशनी में डाल देंगे। तो इस तरह सारे पैनकेक जैसे बना के फ्राई करके हम सारे malpua चाशनी में से भिगो के रखते जाएंगे। फ्राई करके तुरंत हमें चाशनी में डालना और चाशनी भी गर्म होनी चाहिए तो ज़्यादा अच्छे से उसमें एब्जॉर्ब होगी। अब ये सारी हम malpua चाशनी से निकाल के और उसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। तो दिखने में ये जितने अच्छे लग रहे हैं, खाने में उससे कई गुना ज़्यादा अच्छे। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसी तरह की और रेसिपीज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा।